तो जैसे कि आप देख सकते हो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले strategy to score zero to hundred plus. क्या आपका रोड मैप रहने वाला है WBJEE 2023 का अगर आप तैयारी कर रहे हो। बहुत सारे बच्चों से मेरे पास कमेंट आ रहा था, बहुत सारे बच्चे मुझे बोल रहे थे भैया ये लास्ट का जो एक से दो दिन का जर्नी है, एक से दो दिन का जो हमारे पास में जर्नी है, इस दो दिन में हम लोग बेसिकली क्या करें हम लोगों को बता दो, ठीक है ना। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि Physics के अंदर में आपका अभी एवरेज मार्क्स मान लेता हूँ बेसिकली आपका यहाँ पे पच्चीस आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपका बेसिकली मान लेता हूँ मैं पच्चीस आ रहा है, ठीक है। आप ये दोनों मिला के अगर पचास उठा रहे हो, या फिर मैं मान लेता हूँ यहाँ पे आपका बीस आ रहा है, वर्स्ट केस यहाँ पे आपका बीस आ रहा है ना, ये प्रॉब्लम है आपका। बीस और पच्चीस आपका पैंतालीस बन गया, ठीक है। पैंतालीस आपका बेसिकली यहाँ पे बन गया, ठीक है। पैंतालीस नंबर आपका यहाँ पे बन रहा है आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है ना। ये आउट ऑफ आपका हंड्रेड बन रहा है, ठीक है। और बाकी आपका यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे आपका बेसिकली मैथ्स में बन रहा है यहाँ पे ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ पे आपका बेसिकली हो गया सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो ट्वेंटी आउट ऑफ हंड्रेड आपका बेसिकली जो बना, ये सारा चीज़ मिला करके आपका sixty five out of two hundred बन गया। और अगर आप लास्ट ईयर का कैटेगरी वाइज कट ऑफ देखो तो जनरल कैटेगरी में वेस्ट बंगाल का अगर आप बच्चा हो तो सिक्सटी फाइव नंबर में आपको डेफिनेटली Jadavpur University जो है, Jadavpur University आपका सिक्योर हो जाएगा, ठीक है ना। Jadavpur University आपका सिक्योर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू दो हज़ार बाईस वाला जो कट ऑफ था, ठीक है ना। अब दो हज़ार इक्कीस वाले के हिसाब से वो अलग है, ठीक है, हर साल वो चेंज होता रहता है। अब यहाँ पे मैं आपको बेसिकली कुछ स्ट्रैटेजीज बताने वाला हूँ, आपका प्रैक्टिकल सिचुएशन के हिसाब से आपको मैं स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ। मैंने यार बहुत बार बता के रखा है कि यहाँ पे at this point of time दो कैटेगरी के बच्चा होगा। जो स्टूडेंट है ना, जो स्टूडेंट है इस पर अपन आएंगे, ये जो मैं कॉलम बना के रखा हूँ ना इस पर अपन आएंगे। यहाँ पे बेसिकली जो स्टूडेंट है दो कैटेगरी के स्टूडेंट है, एक ने जो पढ़ के रखा है, एक ने जो नहीं पढ़ा है, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, एक ने जो नहीं पढ़ा है तो जिसने नहीं पढ़ा है वो क्या अभी सब कुछ छोड़ दे। सबसे पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा जिसने पढ़ के रखा है उसके लिए मैं हर बार बताता हूँ आपको बेसिकली यहाँ पे मॉक टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा अभी नहीं देना है, ठीक है ना। जो पढ़ के रखे उसको ज़्यादा मॉक टेस्ट देना ही नहीं है, उसको कम मॉक टेस्ट देना है, उसमें उसको हर एक क्वेश्चन में एनालिसिस करना है, ठीक है ना। हर एक क्वेश्चन में उसको क्या गलती हो रहा है वो चीज़ पकड़ना है, ठीक है ना। इसके अलावा उसको क्या करना है, उसको बेसिकली लास्ट तीन साल का दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार इक्कीस का और दो हज़ार बीस का बेसिकली इस सीक्वेंस के साथ में आपको बेसिकली आगे बढ़ना है, ठीक है ना। पहले दो हज़ार बीस का करो, बेसिकली बाईस का करो, फिर आप बेसिकली इसके तरफ आगे बढ़ो, ठीक है ना। ये आपका बेसिकली जो है सीक्वेंस होने वाला है। बाकी यार मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप कुछ नहीं पढ़ के रखे हो इन that case आप क्या करोगे, इन that case आप बेसिकली हमारा मॉक टेस्ट लगाओगे, ठीक है। हमारा जो मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट बैच के बारे में अगर आपको मैं बताऊँ, टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको सारा का सारा चीज़ जो है पूरा इंडिया का मोस्ट अफोर्डेबल WBJEE का test series and video mentoring batch आपको देखने को मिलेगा। हर जगह आपको टेस्ट सीरीज क्वेश्चन वगैरह तो दिया जाता है, ये लास्ट मोमेंट में जो मेंटरशिप होता है वो मेंटरशिप आपको बेसिकली हमारे तरफ से देखने को मिलेगा। जो Jadavpur University के स्टूडेंट्स है, जो सीयू के स्टूडेंट्स है, ठीक है, मैं हूँ, ठीक है। इसके अलावा आपके पास में जो आईएम के स्टूडेंट्स है, ठीक है, इसके अलावा आपके पास में जो भी टॉप कॉलेज के स्टूडेंट है, ठीक है, हर टॉप कॉलेज का स्टूडेंट को आपको बेसिकली मिलाएंगे। और WBJEE खत्म होने के बाद में भी एक ग्रैंड सेशन आपके पास में रख रहे होंगे। ग्रैंड सेशन के अंदर में आपका कॉलेज के बारे में अपन थोड़ा सा बात कर रहे होंगे, ठीक है ना। सारे स्टूडेंट को बुलाऊंगा वहाँ पे, कॉलेज के बारे में थोड़ा सा वो लोग भी आपको गाइड कर देंगे। ये पूरा का पूरा जो हमारे पास में जो बैच है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको मिलेगा, two thousand plus most expected question के साथ में, ठीक है। आपको 12 मॉक टेस्ट देखने को मिलेगा, जिसके अंदर में आपको इतना ज़रूरत अभी है नहीं, ठीक है। 6 आपको पार्ट टेस्ट मिलेगा, 6 आपका पार्ट टेस्ट मिलेगा, 6 आपका बेसिकली यहाँ पे फुल मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा। ये पूरा का पूरा बैच के अंदर में एनरोलमेंट कंप्लीट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है। तो ये आपका ओवरऑल स्ट्रैटेजी होने वाला है कि आपको क्वेश्चंस के थ्रू जाना है। आपको अगर अभी कुछ बचा सकता है तो वो क्वेश्चन ही है, ठीक है, और कोई नहीं बचा सकता आपको। तो क्वेश्चन ही अगर आपको बचा सकता है तो आपको ये चीज़ क्या मैं कह सकता हूँ कि आपको अभी क्वेश्चन पर ज़्यादा फोकस करना है। तो क्वेश्चन पर अगर आपको फोकस करना है तो हमारे क्वेश्चन से करो, या फिर आप जो है पी वाई क्यू तो आपको करना ही है, ठीक है। अगर आप पी वाई क्यू करते हो तो बहुत अच्छा है। अगर आप हमारा क्वेश्चंस करते हो ना, हमारा मॉक टेस्ट का क्वेश्चन, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करते हो, तो उसमें क्या है आपका पी वाई क्यू प्लस आपका और जो अदर मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आपका, ठीक है, ये सारा चीज़ आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमारे बैच के अंदर में यही खासियत है कि आपका पी वाई क्यूज़ भी हमारे क्वेश्चंस के अंदर में घुसाया हुआ होता है, चाहे आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, चाहे आप बेसिकली किसी भी तरीके का एग्जाम दे रहे हो, हमारे बैच के अंदर में आपको बेसिकली पी वाई क्यूज़ जो है क्वेश्चंस के अंदर में घुसाया हुआ देखने को मिलेगा। फील आपको प्रॉपर जो है WBJEE स्टैंडर्ड लेवल का देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत ही कम टाइम बचा रह गया यार। लेटेस्ट पैटर्न में अगर आपको WBJEE का मॉक टेस्ट देना है, डेफिनेटली हमारे बैच के अंदर में आ जाओ और फटाफट अपना प्रिपरेशन जो है बूस्टअप कर लो, ठीक है ना। Jadavpur University के लिए यार सेफ स्कोर इस साल में आपको 80 प्लस बता के चल रहा हूँ। अगर आप एक आउटर स्टेट का हो और अगर आप होम स्टेट का भी हो तो भी आपके पास में ये 70 से 75 बेसिकली मेरे हिसाब से जाने वाला है। देखो यार बेसिकली मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि पैंसठ नंबर पे जादवपुर मिला था और ये कोई गारंटी वाला बात नहीं कि इस साल भी पैंसठ नंबर पे जादवपुर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो पैंसठ नंबर पे अगर पिछले साल मिला था तो इस साल यार शायद हो सकता है कि ये सत्तर हो जाए, ठीक है, सत्तर हो जाए। और इवन लास्ट साल तो मैं बताना चाहूँगा Jadavpur University 57 में भी मिला था, ठीक है। हमारे पास ऐसे स्टूडेंट है जो 57 में भी Jadavpur university general category score किए हैं, सिक्योर किए हैं, ठीक है। और ये आपका बेसिकली ओवरऑल आपका माइंड मैप होने वाला है। बाकी यार मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ फाइनल टिप्स क्या आपको करना चाहिए, क्या फाइनल स्ट्रैटेजी है, और पेपर अटेम्प्टिंग के बारे में आपको बेसिकली मैं बता दूंगा दूसरा वीडियो बना करके। और यहाँ पे आपको बेसिकली मैं बताना चाहूँगा कि आपको टॉपिक्स के ऊपर ध्यान देना है, ठीक है ना। टॉपिक्स आपका ध्यान देना है। आप कभी भी क्वेश्चन के थ्रू जा रहे हो, क्वेश्चन के थ्रू जो अभी अप्रोच आप लगा रहे हो, ठीक है, क्वेश्चन के थ्रू जो आप अप्रोच लगा रहे हो, क्वेश्चन के थ्रू ही आपको समझना है कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। जो टॉपिक्स आपका अगर वीक है, आप देख रहे हो कि most important most expected topics में आता है, हमारा टॉपिक्स वाले वीडियोस देख लो, ठीक है। टॉपिक्स वाला वीडियोस हमारा jayashis banerjee चैनल के अंदर में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन में सारा का सारा चीज़ का और आई बटन में लिंक डाल रहा हूँ, आप जाकर के एक बार चेकआउट कर लो, आपको प्रॉपर जो फील दे दूंगा। और आपको डेफिनेटली वेस्ट बंगाल के अंदर में यार इंडिया के अंदर में WBJEE का बेस्ट चैनल हमारे पास में देखने को मिलेगा, हमारा चैनल, ठीक है ना। बाकी यार ये टॉपिक्स के रिगार्डिंग आपको वीडियोस में डाल दिया हूँ, Physics Chemistry इंडिविजुअली टॉपिक्स आप देख लो। इसके अलावा आपको क्या करना है, इसके अलावा आपको basically post mock test analysis करना है, ठीक है ना। पोस्ट मॉक टेस्ट एनालिसिस करना है। आप एक मॉक टेस्ट दे रहे हो या फिर दो मॉक टेस्ट दे रहे हो, मैं तो बोलूँगा विद फुल स्ट्रैटेजी आप दो से तीन मॉक टेस्ट दे के जाओ अगर आप पढ़ाई नहीं करके रखे उतना अच्छे से।
और अगर आप पढ़ाई करके रखो तो एक दो मॉक टेस्ट दो, दो मॉक टेस्ट दो और उसको अच्छे से दो, ठीक है ना। और बाकी यार फुल स्ट्रैटेजी के साथ में सारे लोग अपना मॉक टेस्ट दो। और ये जो पोस्ट मॉक टेस्ट एनालिसिस आप करोगे और इसके बाद में आपको बेसिकली एक मिस्टेक करना है, ठीक है ना, एक मिस्टेक आपको बेसिकली नोट डाउन करना है। और अभी कम टाइम बचा रहेगा, मिस्टेक्स को आप बहुत अच्छे से नोट डाउन तो नहीं कर पाओगे, लेकिन कोशिश करना कि जो आपका मेन मेन टॉपिक्स है, जहाँ से मैं आपको बोला हूँ कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा एटलीस्ट Physics Chemistry में, मैथ्स का आपको कोई यूट्यूबर हेल्प कर रहा है तो मैथ्स का उससे आप बेसिकली पता कर लो, ठीक है। आपको जैसे ही पता चलेगा कि कौन सा कौन सा टॉपिक्स है आपका इंपॉर्टेंट है और आपको अगर वो क्वेश्चन नहीं आ रहा है, मिस्टेक हो रहा है मॉक टेस्ट के अंदर में, उसको मिस्टेक कॉपी में लिख लो, ताकि आप एग्जाम वाले दिन, एग्जाम वाले दिन, ठीक है ना, एग्जाम डे पे आप जब एग्जाम हॉल में जाओगे उससे पहले जो एक घंटा होगा, ठीक है, दो तीन घंटा होगा जो भी आप ट्रैवल करोगे, उस टाइम पे बेसिकली आप उस चीज़ को रिवाइज़ कर सकते हो। मेरा बात को समझने की कोशिश करना, ठीक है ना। ये आपका पूरा का पूरा एक रनवे मैंने आपको बना दिया, इस पाथ को फॉलो करके जाओ और डेफिनेटली अच्छे से देना। इस बीच में आप बेसिकली मॉक टेस्ट लगा रहे होगे, जब मॉक टेस्ट लगाओगे प्रॉपर जो है कोशिश करो लास्ट दो दिन में आपका ग्यारह बजे से एक बजे तक, ठीक है ना, ग्यारह बजे से एक बजे तक आप बेसिकली मैथ्स पेपर दो, पेपर वन, और आपका Physics Chemistry पेपर जो है, Physics Chemistry का जो पेपर है वो आप बेसिकली दो बजे से चार बजे तक देने की कोशिश करो, जो कि आपका WBJEE का ऑफिशियल टाइमिंग है। इस टाइमिंग पे आप पेपर दोगे तो आपका माइंड जो है सबसे फास्ट इस टाइम पे चल रहा होगा, ठीक है ना। ये आपका ओवरऑल स्ट्रैटेजी था यार, मैंने लिख के बता दिया, हर बार मैं मुंह पे बताता हूँ, आप लोग कनेक्ट नहीं कर पाते, मुझे लगता है थोड़ा लिख के बताता हूँ, थोड़ा फील भी मिलता है आपको, है ना। बाकी तो इस एपिसोड के यहाँ पे समाप्त करना चाहूँगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। काफी अच्छे से पढ़ाई करते रहो। बैच के अंदर में अगर आपको एनरोलमेंट कंप्लीट करना है टू नाइनटी नाइन रुपीज़ में फटाफट एनरोलमेंट आपका कंप्लीट कर सकते हो। लिमिटेड सीट्स के लिए आपके पास ऑफर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, आकर के हमारी टीम के साथ बात करो। बाकी तो मैं आपको बताना चाहूँगा इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।